नमस्कार साथियों, Shree Shyam Classes पर आप सभी का स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, बीएसएफ में वेटनरी के लिए हेड कांस्टेबल की वैकेंसी आ चुकी है और डीएसएसबी में दिल्ली के अंदर भी दोस्तों वेटनरी इंस्पेक्टर की वैकेंसी आ चुकी है, उसके फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं और जल्दी आपका दोस्तों इसका एग्जाम होने वाला है। दोस्तों जितने भी वेटनरी से संबंधित एग्जाम होते हैं उन सभी में हमारी जो क्लासेस होती हैं जो महत्वपूर्ण होती हैं। तो चलिएगा दोस्तों, आज अपन बात करेंगे वेटनरी इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, जो जनरल इंस्ट्रूमेंट होते हैं उन सभी के बारे में एक एक वीडियो देखेंगे। हर इंस्ट्रूमेंट के ऊपर अपन अलग से एक वीडियो बना करके अपलोड करेंगे। तो आज अपन जो इस वीडियो में बात करेंगे सीजर्स कैंची के बारे में बात करेंगे कि जो वेटनरी में जो सर्जरी की जाती है यानी शल्य चिकित्सा में काम आने वाली सीजर्स होती है, कैंची होती है, उनके बारे में बात करेंगे। जो कैंची होती है दोस्तों ये किस काम में ली जाती है कि जब सर्जन के द्वारा सर्जरी की जाती है तो उस सर्जरी में जो भी चीज़ें बाधा डालती हैं या विघ्न डालती हैं, यानी जैसे कुछ अंग हो गए, वेसल्स हो गई, टिश्यूज हो गई, उन सभी को काटने के लिए सर्जन के द्वारा क्या उपयोग में ली जाती है, कैंची। और जो ये सीजर्स होती है दोस्तों ये विभिन्न कई प्रकार की होती है। इनके डायग्राम को आप अच्छे से देखेंगे, डायग्राम दिखाकर भी आपको एग्जाम से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। चलेगा दोस्तों, सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं नॉल्स बैंडेज कैंची, यानी बैंडेज और ड्रेसिंग को हटाने वाली जो कैंची होती है कौन सी, नॉल्स बैंडेज सीजर्स, जो क्या काम आती है दोस्तों, जो बैंडेज होती है और ड्रेसिंग होती है इन सभी को हटाने के लिए काम में आती है। तो दोस्तों इन सभी के डायग्राम को आप अच्छे से देखेंगे कि इसमें आपको दिख रहा होगा कि इसका एक जो हिस्सा है वो तो छोटा है और दूसरा हिस्सा जो है थोड़ा बड़ा है, ठीक है। इस तरीके से आप नोल्स बैंडेज कैंची सीजर्स की आप जानकारी रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करेंगे अगली जो कैंची आती है आपकी वायर सीजर्स आती है, जो किस काम में आती है दोस्तों, कट स्टेनलेस स्टील वायर को, जो स्टेनलेस स्टील के वायर होते हैं उन तारों को दोस्तों काटने के लिए काम में आती है। इन सभी का दोस्तों डायग्राम आपको दिखाया गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अपन बात करेंगे एक लिस्टर सीजर्स होती है। लिस्टर सीजर्स जो होती है ये बैंडेज को काटने के लिए काम में ली जाती है। लिस्टर सीजर्स का आपको यूज पूछ लिया जाए तो दोस्तों ये किस काम में आती है, बैंडेज को काटने के लिए काम में ली जाती है लिस्टर सीजर्स, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों अगली जो अपनी सीजर्स आती है, कैंची आती है, वो आती है आपकी लापरवाही यानी टांका हटाने वाली। लापरवाही को अपन बोल सकते हैं केयरलेस। केयरलेस जो सीजर्स काम में आती है किसके लिए आती है, सूचर रिमूवल, टांके हटाने के लिए जो तो जो सीजर्स काम में ली जाती है वो केयरलेस सीजर होती है, ठीक है। इसके बाद में अगली जो आपकी सीजर्स आती है वो आती है दोस्तों मानक सीजर्स, जिसे आप स्टैंडर्ड सीजर्स भी बोल सकते हैं। ये भी दोस्तों सूचर हटाने के लिए यानी टाँके हटाने के लिए, टाँके काटने के लिए दोस्तों काम में ली जाती है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट कैंची के बारे में अपन बात करेंगे। जो अगली अपनी सीजर आती है वो आती है स्पेंसर स्टिच जो आती है सीजर, इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसका जो एक तरह का हिस्सा होता है दोस्तों उसमें गड्ढा होता है और बाकी एक तरीके से ये प्लेन होती है। इसे क्या बोलते हैं आप? स्पेंसर स्टिच सीजर्स बोलते हैं, जो दोस्तों टांकों को उठाने या काटने के लिए दोस्तों काम में ली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आपकी सीजर्स जो होती है वो होती है मेटेजन बाम सीजर्स
होती है। जो नॉर्मल यानी नरम ऊतक होते हैं, सॉफ्ट टिश्यूज होती हैं, उनको काटने के लिए कौन सी कैंची काम में ली जाती है? मेटेजन बाम कैंची यानी सीजर्स काम में ली जाती है। और लास्ट में दोस्तों देखिएगा एक और अपनी मोस्ट और इम्पोर्टेंट जो सीजर्स पूछ रही है जो सबसे ज़्यादा काम में ली जाती है, मायो सॉफ्ट टिश्यू कटिंग यानी जो मायो सीजर्स होती है ये काम में किसके काम में आती है? जो सॉफ्ट नरम कोमल आपके टिश्यूज होते हैं, ऊतक होते हैं पशुओं के, उनको काटने के लिए कौन सी कैंची काम में आज आती है दोस्तों? मायो सीजर्स। तो दोस्तों ये छोटी सी क्लासेज होती हैं, इन सभी को आप सभी भाइयों के पास में शेयर जरूर किया करें। इसी तरीके से दोस्तों मैं आपके लिए छोटी-छोटी क्लासेज हर एक इंस्ट्रूमेंट के लिए अलग से प्लेलिस्ट बना करके डाल दूंगा। तो जितने भी भाई इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो कंटिन्यू जुड़े रहें और सभी के साथ में दोस्तों शेयर साझा जरूर करेंगे।